स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको Jal Jeevan mission से रिलेटेड कुछ नई अपडेट, कुछ नई जानकारी बताने वाले हैं। जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा ही होगा, सुपरवाइजर के पद पर आवेदन। तो इस पद के बारे में पूरी जानकारी हम आपको समझाएंगे, बताएंगे, कार्य भी, मानदेय भी और चयन प्रक्रिया भी। तो देखिए, कुछ कमेंट भी आए थे Jal Jeevan mission पर मैंने वीडियो बनाई थी कि जो तेरह कार्मिक रखे गए क्या वो परमानेंट हो गए, उनमें क्या मानदेय है, कैसे क्या होगा। देखिए, तेरह कार्मिक जो रखे गए Jal Jeevan mission में प्रत्येक gram panchayat से, तो कुल मिला के उनको जो है एक प्रशिक्षण दिया गया है, कोई परमानेंट जॉब कह के नहीं दिया गया है। अगर आप इसे एक नौकरी, एक जॉब समझते हैं तो ये मत समझिए, क्योंकि सच यही है, कोई भी शासन की तरफ से कोई लेटर जारी नहीं है, कुछ भी जारी नहीं है, ना तो इन कर्मी की कोई लिखित परीक्षा हुई है, ना ही कोई ऑनलाइन तरीके से आवेदन हुआ है। केवल प्रधान ने लिस्ट में जिन लोगों का नाम भेज दिया था उन्हीं लोग की ट्रेनिंग करा दी गई है और इसमें लिया गया, ना कोई आईटीआई मांगा गया, बस गांव के ही कुछ लोगों को, शिक्षित लोगों को ट्रेनिंग दी गई है ताकि गांव में रहकर जो Jal Jeevan mission का जो योजना है इसको सही तरीके से क्रियान्वित किया जा सके। तो ये एक प्रशिक्षण है ताकि इसमें जब भी आवश्यकता पड़े तो इन कार्मिकों से कार्य लिया जा सके और ये गांव में रहते हुए तुरंत ही कार्य को पूरा करें और उसके बदले इनको मानदेय दिया जाएगा। लेकिन परमानेंट नौकरी जैसी कोई बात यहाँ पर अभी तक नहीं बताई जा रही है। बस इतना बताया जा रहा है कि जो भी यहाँ पर स्ट्रक्चर तैयार होगा उसके बाद जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा, पानी सप्लाई गांव में होने लगेगा, तो पंप ऑपरेटर का जो है पद रहेगा और उनको जो है लगभग कम से कम दस हज़ार से पंद्रह बारह हज़ार जो भी है मानदेय मिलने की बात बताई जा रही है। वो भी जो लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं उनके द्वारा सूचनाएं मिल रही हैं, लिखित रूप में अभी भी कहीं नहीं बताया जा रहा है। तो जिनसे भी जानकारी ये मैंने की है कि आप लोगों ने ट्रेनिंग लिया है तो क्या होगा, बस सभी यही बोल रहे हैं कि पंप ऑपरेटर का आगे पद रह जाएगा। फिलहाल ऐसा नहीं है कि प्लम्बर फिटर वगैरह को कोई पद नहीं रह जाएगा, क्योंकि पानी का जो टंकी टोटी वगैरह का काम है प्लम्बर और फिटर का ही होता है और ये काम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है क्योंकि समय समय पर इन लोगों की आवश्यकता होती है। और गांव में जो पानी का सप्लाई है, प्रेशर को खोलना बंद करना, ये सारा भी काम रहता है। तो इस तरह से ये भी बताया जा रहा है कि जो इलेक्ट्रीशियन हैं और जो फिटर हैं इन प्रत्येक वार्ड में रखे जाएंगे, तो प्रत्येक वार्ड में फिटर और प्लम्बर भी होंगे, जिससे कि उनको भी मतलब जो है टूट फूट वगैरह ठीक करने का काम दिया जाएगा। तो ये कुछ है, इसके बारे अलग से डिटेल में बताऊंगी। तो फिलहाल तेरह कार्मिक जो है कोई परमानेंट जॉब पे नहीं है। अगर आप ये सोचकर इसमें जुड़ते हैं कि हमारी ये पक्की नौकरी होगी, सेटल हो जाएंगे और हमको इसमें हर महीने मंथली जो है सैलरी मिलेगी, तो ऐसा नहीं है। तो ये एक प्रशिक्षण है और इस तरह से ये रोजगार टाइप का आप समझिए, जो कि काम के बदले ही आपको मानदेय मिलेगा। अब सुपरवाइजर की बात करें कि सुपरवाइजर जो है वो किस प्रकार से सुपरवाइजर इसमें काम करेंगे, तो सुपरवाइजर का काम यहाँ पर क्या होगा वो पहले समझ लीजिए। देखिए, जब आपके गाँव में टंकी बनने का काम शुरू होगा तो जो प्रधान है उनको मिलाकर के एक समिति बनाई जाएगी, पेयजल स्वच्छता समिति, जिसमें कुछ महिलाएं होंगी, वार्ड के मेंबर होंगे, प्रधान होंगे, गांव के अन्य लोग शिक्षित होंगे। तो समिति के द्वारा ही सब कुछ निर्णय लिया जाएगा कि टंकी कहाँ पर बनेगी, कैसे बनेगी। तो जब कंपनी जिन्होंने टेंडर लिया होगा, जिन्होंने टंकी बनाने का कार्य लिया है, उनके द्वारा यहाँ पर जमीन देखने के लिए गांव में आया जाएगा। तो प्रधान जी ले जाएंगे जमीन जहाँ पे चिन्हित होगी दिखाने, फिर वहाँ पर बोरिंग वगैरह का काम होगा, टंकी स्ट्रक्चर बनने का काम होगा, ये सारा होने वाला है। टंकी का स्ट्रक्चर बनने के लिए बहुत सारा मटेरियल आएगा और वहाँ पे जो भी मजदूर, जो भी लोग काम करेंगे, तो काफ़ी संख्या में मजदूर वगैरह काम करेंगे। अब उन मजदूरों का देखरेख करना, उनकी हाजिरी लगाना, उनका कार्य देखना, मटेरियल कितना आ रहा है, कितना आया था, ये सारी चीज़ें जो है देखरेख का काम एक सुपरवाइजर का होगा। अब आपके मन में होगा सुपरवाइजर का फॉर्म कैसे भरे, तो कोई फॉर्म नहीं भरा जाएगा। कैसे आवेदन करना ये आप समझ लीजिए। आप सभी को पता है कि तेरह कार्मिक का भी कोई आवेदन नहीं हुआ था, प्रधान ने जिनकी लिस्ट बनाकर भेजी थी उन्हीं का प्रशिक्षण कराया गया था। उसी प्रकार से सुपरवाइजर का जो पद है ये कंपनी की तरफ से रखा जाएगा। जो कंपनी टंकी बनाने का काम करेंगी वो जो टंकी बनाने का काम जब शुरू होगा तो कंपनी ही अपनी तरफ से सुपरवाइजर नियुक्त करेंगी। तो जब टंकी बनने के लिए मटेरियल वगैरह शुरू हो जाएगा, मजदूर लगने शुरू हो जाएंगे, तो उससे पहले ही प्रधान जी को ही कंपनी के तरफ से बताया जाएगा कि आप जो है किसी का नाम लिस्ट भेजिए, किसी का नाम भेजिए सुपरवाइजर पद के लिए। तो प्रधान अपने गांव में जो भी एजुकेटेड होगा, शिक्षित समझदार होगा, काम को कर सकेगा, उनका नाम लिस्ट में भेजेंगे। तो अगर आपकी प्रधान से बनती है और आप जो है जागरूक रहेंगे इस पद के लिए, तो फिर अगर आपका नाम भेज देंगे प्रधान तो फिर आपका भी प्रशिक्षण जो भी होना होगा होगा, और उसके बाद आपको कार्य सौंप दिया जाएगा और आपको ये काम करना होगा, हाजिरी वगैरह लगाना है, मजदूरों को देखना है और कितना मटेरियल आ रहा है जा रहा है, तो वहाँ पर आपको काम करना है। तो ये आपका काम हो गया। अब अगर योग्यता की बात करें तो कम से कम हाई स्कूल इंटर इसमें आवेदन कर सकते हैं और उसी के हिसाब से आपको मानदेय मिलेगा। तो जितना आप पढ़े होंगे उसी हिसाब से मानदेय मिलने की बात बताई जा रही है। मतलब अगर आप जो है हाई स्कूल पढ़े हैं तो आपको कम से कम दस हज़ार मानदेय मिलने की बात बताई जा रही है। अगर आप इंटर पढ़े हैं तो कम से कम आपको बारह हज़ार, अगर आप ग्रेजुएशन है या और भी कुछ किए हैं तो कम से कम आपको फिर पंद्रह हज़ार भी मिल सकते हैं। तो ऐसी ये सारी जानकारी मिल रही है कि कम से कम दस हज़ार से पंद्रह हज़ार तक के मानदेय आपको मिल सकता है। कार्य आपको बता दिया है, योग्यता आपको बता दी है। आवेदन प्रधान जी के द्वारा ही लिस्ट भेजी जाएगी, ऐसा बताया जा रहा है। तो एक सुपरवाइजर आपको रखा जाएगा जहाँ पे टंकी बनेगी वहाँ पर, और सुपरवाइजर की नौकरी भी परमानेंट नहीं होगी जब तक टंकी बनेगी। टंकी कोई एक दो महीने में नहीं बनेगी, काफ़ी समय लगेगा। जब तक टंकी बनेगी तब तक इनका काम भी रहेगा। तो ये पद था, मैंने इसके बारे में आपको जानकारी दे दी है। और ये जो भी जानकारी मतलब है, ये जानकारी जो है जो लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं Jal Jeevan mission में, उन लोगों के द्वारा जानकारी मैंने पूछी जानकारी, तो उन लोगों ने सब कुछ मतलब बताया कि सुपरवाइजर का भी पद रहेगा, इस तरह से सब कुछ होगा। तो कुल मिला के मैंने आप तक जानकारी पहुंचा दी है। अभी हमारे गांव में जमीन चिन्हित हो गई है, टंकी बनने का काम शुरू होने वाला है। तो जैसे मेरे गांव से काम प्रगति पकड़ेगा तो उसमें जो भी जानकारियां मुझे मिलती जाएंगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी।
फिलहाल तो अभी तक की यही जानकारी है। तो अगर आप लोग इसमें आवेदन कर तो अगर आप लोग इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आप लोगों को इसमें प्रधान जी से संपर्क बना के चलना होगा, उन्हीं के द्वारा इसमें आपको आवेदन करने का मौका मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। आज के वीडियो में इतना ही। सबका बहुत बहुत धन्यवाद।